आगाज बड़े धमाके से किया था जब रखा था क्रिकेट की दुनिया में कदम। सचिन तेंदुलकर का सबसे प्यारा दोस्त, मशहूर थे इनकी दोस्ती के चर्चे, लेकिन धड़ाम से गिरे अर्श से फर्श पर, एकदम से पिट गया करियर, हो गए दाने दाने के वांदे। अब सेलेक्टर बनना चाहते हैं, माली हालत हो चुकी है खस्ता। ऐसा क्या हुआ कि क्रिकेट जगत का उभरता सितारा एकदम से टूटकर जमीन पर गिर गया? जानते हैं हमारी इस रिपोर्ट से। टीम इंडिया की पहचान जर्सी नंबर 18, ये किंग कोहली की जर्सी का नंबर है, लेकिन ये हमेशा कोहली का नंबर नहीं था। इस नंबर की जर्सी पर कभी रहा है किसी और खिलाड़ी का राज। कोहली से पहले भी एक सितारा था जिसने इस नंबर की जर्सी पहनकर क्रिकेट जगत में मचाई थी सनसनी। इस जर्सी का क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर से भी रहा है गहरा नाता। इस जर्सी को कोहली से पहले पहनने वाले खिलाड़ी ने जब टीम इंडिया में डेब्यू किया तो सभी को लगा कि क्रिकेट जगत में एक नई सनसनी का आगाज हो चुका है। क्रिकेट की दुनिया में जर्सी नंबर 18 का ये सूरज जितनी तेजी से आसमान की बुलंदी पर पहुंचा, उतनी ही तेजी से उसका सूर्य अस्त भी हुआ। जी हां, हम बात कर रहे हैं टीम इंडिया के बाएं हाथ के एक बेहतरीन बल्लेबाज जिनका नाम है vinod kambli. अगर कहें कि इनकी पूरी जिंदगी उतार चढ़ाव से भरी रही तो झूठ नहीं होगा। एक समय टीम इंडिया की जान vinod kambli, god of cricket के नाम से मशहूर सचिन तेंदुलकर से भी ज्यादा छाए थे। लेकिन किसी ने कहा कि अगर आप समय की कद्र नहीं करते तो एक दिन समय भी आपकी कद्र नहीं करता, और हुआ भी यही। आसमान में कभी कुलांचे भर रहे हैं इस सितारे को समय ने जमीन पर पटक दिया। आज हालात ये हो गए कि इनका गुजारा भी बड़ी मुश्किल से बीसीसीआई की पेंशन से चल रहा है। kambli को परिवार की गुजर बसर के लिए काम मांगने के लिए भटकना पड़ रहा है। आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। 50 साल के kambli को काम की तलाश है और काम ढूंढने के लिए भरपूर प्रयास कर रहे हैं। kambli ने मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन से भी काम के लिए गुजारिश की, लेकिन अभी तक उन्हें माकूल जवाब नहीं मिला। अब इंटरनेशनल क्रिकेट में vinod kambli के शुरुआती दौर की बात करें तो वो लाजवाब था। vinod kambli ने शुरुआती मैचों में बल्ले का जोर कुछ इस कदर दिखाया कि क्रिकेट की दुनिया में हर जगह उनकी ही चर्चा होने लगी थी। हालांकि समय के साथ साथ kambli की किस्मत में जबरदस्त बदलाव हुआ और अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में भी आसमान से जमीन पर आ गए। vinod kambli ने साल 1991 में पाकिस्तान के खिलाफ वनडे मुकाबले से अपना इंटरनेशनल डेब्यू किया था। वहीं उन्नीस सौ तिरानवे में इंग्लैंड के खिलाफ अपने करियर का पहला टेस्ट मैच खेला। kambli की शुरुआत इतनी शानदार रही थी कि शुरुआती 7 टेस्ट मैचों में ही उन्होंने 4 शतक जड़ दिए थे, जिसमें 2 तो डबल सेंचुरी थी। भारत की तरफ से टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज 1000 रन बनाने का रिकॉर्ड vinod kambli के नाम ही रहा। kambli ने महज 14 पारियों में ही ये मुकाम हासिल कर लिया था। उन्होंने 18 नवंबर उन्नीस सौ चौरानवे को वेस्टइंडीज के खिलाफ खेले गए एक मुकाबले में टेस्ट मैचों के अपने 1000 रन पूरे कर लिए। समय के साथ साथ धीरे धीरे उनकी बल्लेबाजी की चमक फीकी पड़ती चली गई, जिसके चलते उनका करियर ज्यादा बड़ा नहीं रहा। vinod kambli भारत के लिए 17 टेस्ट और एक सौ चौरानवे वनडे इंटरनेशनल मुकाबले ही खेल पाए। kambli ने टेस्ट में चौवन दशमलव दो शून्य की औसत से एक हज़ार चौरासी रन बनाए, जिसमें 4 शतक और 3 अर्धशतक शामिल रहे। वहीं वनडे इंटरनेशनल में उन्होंने बत्तीस दशमलव पाँच नौ की एवरेज से दो हज़ार चार सौ सतहत्तर रन बनाए।
वनडे इंटरनेशनल में वनडे इंटरनेशनल में vinod kambli के बल्ले से दो शतक और चौदह अर्धशतक निकले। अब पूर्व भारतीय क्रिकेटर vinod kambli सेलेक्टर बनने की दौड़ में कूद पड़े हैं। बीसीसीआई की नई सिलेक्शन कमेटी के तमाम पदों के लिए एप्लीकेशन देने की डेडलाइन 28 नवंबर को खत्म हो चुकी है, लेकिन vinod kambli की बात वहां भी नहीं बनी। बीसीसीआई की नई सिलेक्शन कमेटी की गठित हो चुकी है, जिसमें चेतन शर्मा, शिव सुंदर दास, सुब्रतो बनर्जी, सलिल अंकोला और श्रीधर सरथ शामिल हैं। अब रही vinod kambli की बात, तो उनका आगे क्या होगा ये फैसला वक्त पर छोड़ना ही सही रहेगा। ये तो सच्चाई जरूर है कि उन्हें इस वक्त काम की तलाश है। उनकी माली हालत भी कुछ खास ठीक नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वक्त ने उन्हें इस राह पर इसलिए लाकर खड़ा कर दिया है क्योंकि उन्होंने भी कभी वक्त की परवाह नहीं की। सचिन के गहरे दोस्त vinod kambli ने सचिन के साथ न जाने कितने ही पल बिताए हैं, लेकिन अगर सचिन से सीख लिया होता कि खेल के प्रति खुद को कितना ईमानदार और अनुशासित रखना पड़ता है, तो आज ये नौबत नहीं आती। समय की परवाह, सही सोच और मेहनत ही इंसान को आगे ले जाती है। Bureau report.